हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका होस्ट शेफ धीरज और आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं court bouillon के बारे में। हम लोगों को मालूम है फिश का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है हमारी कॉन्टिनेंटल कुजीन के अंदर, हमारे यूरोपियन कंट्रीज में। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो हमारे फ्रेंच कोर्स का जो मेन्यू होता है उसमें स्पेसिफिक एक पूरा का पूरा कोर्स ही डेडिकेटेड होता है हमारे फिश को, जिसको कि हम लोग पॉइजन बोलते हैं। अब यहाँ पे जब भी हम लोग फिश को पोच करते हैं या कोई रेसिपीज ऐसी होती है जिसमें कि फिश को पोच करना पड़ता है, स्टीम करना पड़ता है, स्ट्यू करना पड़ता है, मतलब कि फिश को किसी लिक्विड के अंदर डुबाया जाता है कुकिंग करने के लिए, ठीक है, तो उस लिक्विड को हम लोग court bouillon बोलते हैं। अब जो ये लिकर होता है जिसके के अंदर मच्छी को कुक किया जाता है, कोई नॉर्मल यहाँ पे पानी सिर्फ नहीं होता है, उसके अंदर और भी इंग्रेडिएंट डाले जाते हैं ताकि एक अच्छा सा एक स्ट्रॉन्ग फ्लेवर वाला लिक्विड बनाया जाए फिश को पोच करने के लिए। और ये भी हमारे कई प्रकार के होते हैं, वही सारी चीजें मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। बट आपको क्या करना है, आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। इसके अलावा एक हमारी ऐप भी है जिसका कि नाम है Ihm gurukul. आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगी या जो वेबसाइट है W W dot I H M Gurukul dot com, उसको आप लोग विजिट कर सकते हैं। और वहां पे भी आपको ढेर सारी कॉन्टिनेंटल की बेसिक्स की बुक्स होगी, आपकी रेसिपीज की बुक होगी, ठीक है, हमारे जो फूड ट्रायल्स की बुक होंगी वो मिल जाएंगी, तो जाके जरूर आपको चेक करना है। यहाँ पे जो सबसे पहला हमारा court bouillon है उसको हम लोग व्हाइट court bouillon बोलते हैं। अब इस व्हाइट court bouillon के जो इंग्रेडिएंट वो है मेरे slice onion, bay leaf, parsley stalk जिसको कि हम लोग पार्सले की डंडिया बोलते हैं, पेपरकॉर्न, जूस ऑफ लेमन नींबू का juice, salt, milk and water. तो इन सबको मिला के एक लिक्विड रेडी किया जाता है जिसके के अंदर हमको मच्छी को अपनी पोच करना होता है या हमको मच्छी को अपनी कुक करना होता है। दूसरा यहाँ पे court bouillon है जिसको कि हम लोग ऑर्डिनरी court bouillon बोलते हैं। इसमें आप किसी भी प्रकार की मच्छी आप अपनी पोच कर सकते हैं, क्योंकि मच्छी के भी अलग-अलग प्रकार है। कहीं पे आप होल फिश कर रहे हैं, कहीं पे सिर्फ फिले कर रहे हैं, कहीं पे आप लोग रोलार्ड यूज कर रहे हैं। अब इस court bouillon को बुलाने के लिए आपको चाहिए क्या होगा, आपको यहाँ पे विनेगर लेना पड़ेगा, पेपरकॉर्न लेना पड़ेगा, वाटर आपको लगेगा, इसके बाद स्लाइस्ड कैरेट आपको डालना है, अनियन आपको डालने हैं, सॉल्ट डालना है, पार्सले स्टाइल डालना है, थाइम और बे लीफ। इन सबको मिला के आपको लिक्विड रेडी करना है और इसके अंदर आप किसी भी प्रकार की मच्छी पोच कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो, जो कि मैंने आपको, आपको सिर्फ दो बताए हैं, किसी के अंदर कैरेट का इस्तेमाल नहीं किया गया हमारे पहले वाले में। वो इसलिए ही है क्योंकि वहां पे हम लोग चाहते हैं कि मच्छी का जो कलर है वो चेंज ना हो, पानी का जो कलर है वो चेंज ना हो।
यहाँ पे तीसरे नंबर के कोर्ट बुलियन में आ गए हैं, जो कि है हमारा white wine court bouillon. और जैसे नाम से ही पता चल रहा है, इसके अंदर वाइन तो होगी ही होगी, क्योंकि कई सारी फिश की डिशेज होती हैं, ठीक है, या सी फूड की डिशेज होती हैं, जिसके के अंदर हमको व्हाइट वाइन ऐड करना होता है, जो कि उस डिश के टेस्ट को और ज्यादा इन्हेंस कर देता है। अब इस व्हाइट कोर्ट बुलियन के जो इंग्रेडिएंट है वो है हमारा व्हाइट वाइन, पानी तो आएगा ही आएगा, मिन्स अनियन हमको डालना है, बुके गार्नी हमको ऐड करना है, सॉल्ट, पेपरकॉर्न एंड कैरेट। तो इन सबको मिला के हम लोग एक, एक पोचिंग लिकर रेडी करेंगे और उसके अंदर अपनी मच्छी को हम लोग डाल के पोच करेंगे, जिससे कि मच्छी के अंदर यहाँ पे जो बुके गार्नी के फ्लेवर्स हैं, हर्ब्स के फ्लेवर है, वो आएंगे आएंगे, साथ साथ उसके अंदर हमारे जो व्हाइट वाइन है उसका भी फ्लेवर बहुत ही अच्छी तरीके से घुल जाएगा। सबसे लास्ट कोर्ट बुलियन में हम लोग आ गए हैं, जो कि है हमारा रेड वाइन कोर्ट बुलियन। आप लोगों ने देखा होगा ये रूल हम लोग बोलते हैं कि व्हाइट मीट के साथ हम लोग व्हाइट वाइन ही यूज करेंगे, रेड मीट के साथ हम लोग रेड वाइन ही यूज करेंगे। बट अगर आप यहाँ पे देखेंगे, हम लोग मच्छी को पोच करने के लिए रेड वाइन यूज कर सकते हैं, ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे रेड वाइन कोर्ट बुलियन बनाने के लिए आपको जो इंग्रेडिएंट लगेंगे वो है आपका रेड वाइन, कोई भी रेड वाइन आप ले सकते हैं, वाटर आपको लगेगा, मिन्स अनियन आपको लगेगा, बुके गार्नी आपको डालना है, पार्सले की जो जड़ें होती हैं, पार्सले स्टैल्क हम लोग बोलते हैं, डंडियां जिसको हम लोग बोलते हैं, वो डालना है, सॉल्ट आपको डालना है, पेपरकॉर्न आपको डालना है और जो कैरेट के स्लाइसेस है वो आपको डालने हैं। तो इस लिक्विड को रेडी करके आपको आपकी मच्छी को वहां पे पोच कर लेना है। और इवन जब आपकी सारी मच्छियां पोच हो जाती हैं तो जो ये लिक्विड है उसको आपको फेंकना नहीं है, क्योंकि इसके अंदर जितनी भी मच्छियां आपने पोच करी होंगी उनकी सारी की सारी न्यूट्रिशियस वैल्यू भी होंगी, उनके जो इंग्रेडिएंट आप यूज करें वो भी सारे के सारे उसके अंदर होंगे। तो आप इनका भी प्रयोग कर सकते हैं किसी दूसरी चीज को बनाने के लिए, स्पेशली हमारी सॉस को बनाने के लिए। तो आपको पूरे स्टॉक को स्ट्रेन कर लेना है और उसको ठंडा करके फ्रिज में रख देना है और उसको दोबारा से आपको रीयूज करना है। उम्मीद करता हूं कोर्ट बुलियन के बारे में आपको पता चल गया होगा और आप भी यहाँ पे कोई कोर्ट बुलियन बनाओगे और अपनी मच्छी को पोस्ट करोगे। कुछ भी क्वेश्चन हो कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।